Bigg Boss की 18 की लाइव फीड में देखने को मिल रहा है कि Vivian Dsena as a time god एक कुछ बड़े फैसले ले रहे थे घर के अंदर एंड वहीं पर उनकी काफ़ी कंटेस्टेंट्स के साथ अनबन होने लगती है। जी हाँ, मतलब कि कुछ लोगों को उनकी बातें सही नहीं लगती तो वो अपने ऑप्शंस बताते हैं एंड वहीं पर विवियन के जो जवाब आते हैं उसके बीच में काफ़ी कंटेस्टेंट से उनकी आर्गूमेंट हो जाती है एंड इसी बीच में Rajat Dalal बीच में उंगली करने लगते हैं। जी हाँ, Rajat Dalal बार बार विवियन को पोक करते हैं एंड विवियन भी उनको काफ़ी खरी खोटी सुना देते हैं। क्या हुई है इन सभी के बीच में, जी हाँ, बाहर झुंड लगा रखा है, आज पूरी तकड़ी मीटिंग बिठा रखी है। क्या कहानी हुई है आपको बताएंगे इस वीडियो में, तो जल्दी से वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो दोस्तों होता कुछ यूँ है कि Vivian Dsena as a time god सभी घर वालों को ड्यूटीज़ बांट रहे होते हैं और कहते हैं कि भैया ड्यूटीज़ चेंज करते हैं, जिसके बाद काफ़ी कंटेस्टेंट तो ये कहते हुए नज़र आते हैं कि नहीं यार देखो जो ड्यूटीज़ चल रही है वही रहने दो। जैसे कि बग्गा जी, अरफीन जी कहते हैं कि ड्यूटीज़ बांटोगे तो ऐसे और पंगे पड़ेंगे, कोई एग्री करेगा कोई नहीं करेगा, अभी जो कर रहे हैं उनको अच्छे से करने दो और सबके शायद सेट भी बैठ गई है सब चीज़ें। जी हाँ, लेकिन विवियन कहते हैं देखो घर में चेंज की ज़रूरत है, कुछ लोगों को अपनी ड्यूटीज़ सही नहीं लग रही हैं तो उस पर कन्वर्सेशन करते हैं, जिसको जो ड्यूटीज़ चाहिए वो वो ले लेगा और कुछ को तो थोड़ा बहुत एडजस्ट करना पड़ेगा। देखो और ऐसा है कि जिसकी कुछ हेल्थ पे आ रही है बात तो यार वो सही नहीं है ना, तो उस चीज़ों को देख के मेरे को एज अ टाइम गॉड कुछ अच्छा फैसला लेना पड़ेगा, जिससे मैं आप सबसे कहीं कुछ ना कुछ तो मेरे को ऐसा है कि कड़ा कदम भी उठाना पड़ेगा, लेकिन आप सबको भी एग्री करना पड़ेगा मेरे साथ, तो ये एक ये घर अच्छे तरीके से चल सकता है। जी हाँ, जिसके बाद Rajat Dalal कहते हैं कि हाँ जी टाइम गॉड, आप जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूँगा, आपकी बात को मैं नहीं टालूँगा। मतलब मस्ती करते हुए जिम कर रहे होते हैं और आगे बीच में थोड़ा थोड़ा सा बीच में पोकी बन जाते हैं वो। एंड उसी के साथ साथ नॉमिनेशन को लेकर भी उन्होंने कहा कि नॉमिनेशन बिग बॉस के घर के अंदर बिल्कुल भी डिस्कस नहीं करना है और अगर नॉमिनेशन डिस्कस करोगे तो इसके भुगतान आपको काफ़ी खतरनाक सहना पड़ेगा। जी हाँ, उन्होंने ये भी कहा कि नॉमिनेशन डिस्कस करना बिग बॉस के घर के अंदर बिल्कुल भी अलाउड नहीं है एंड इससे आपका इविक्शन भी हो सकता है और बिग बॉस आपके ऊपर कड़ा फैसला भी ले सकते हैं। ऐसी कुछ लाइव फीड के अंदर बातें चल रही हैं और भी अपडेट शेयर करते।